आसोनी नियूस खबर आपको साती साथ इसके परिवार के ओपर भी कई मुकदमे दर्ज हैं अब दिली पुलिस इसके ओपर मकोका लगाने के प्रयास में जुड़ गई और जल्द ही दिली पुलिस के अधिकार ने बता है इसके ओपर मकोका लगा दिया जागा आपको बता दें 142 मुकदमे इस अपराधी क पर दरज है और लेकिन आप देखते हैं कि चहरे पे कोई भी सिकन नहीं है, लेकिन डिली पुलिस ने तीन महिने बाद आखिरकार इस आरोपी को उडीसा से गरफतार किया है, साथित असाथ मडरख केश में और भी परवार के जो लोग थे उनको भी दिली पुलिस ने गरपतार किया है। वांटेड क्रिमिल्स हैं उसमें से एक है। पचास जार उपे का इसके उपर रिवार्ड अल्रेड डिकलेर्ड है। और हमारे यहाँ पुलिस स्टेशन सागरपूर में 13 जुलाई को एक मर्डर हुआ था। जिसमें यह वांटेड था तब से पुलिस की गिरफ से भार था भाग रहा था। और हम पॉंटिनुवेसली इसको तभी से मल्टिपल टीम्स मना के चेज कर रहे थे। और यह चेज फाइनली उडिसा में जाके एंड हुई जहां पे लोकल पुलिस की भी हमें पूरा उडिसा पुलिस का पूरा सपोर्ड मिला। और फाइनली जोगिंदर जोगा और उसकी वाइड जो तेरा जुलाई को पुलिस स्टेशन सागरपूर में एक शारुख नाम की लड़की लिए जो मर्डर हुआ था उसमें वॉंटिड थे। इनको अरेस्ट कर पाये हैं। टीम्स जो इस मर्डर केस में और चार आरमी पहले लिए हम अरेस्ट कर चुके हैं। यह धर के अंदर एक मर्डर हुआ था। शारुक जो है इसका नोन था पहले से और इसके घर में गया था। जगड़ा हुआ किसी बात पे। तो कैची की मदद से इसमें घर के अंदर ही उसको मारा था। और एविडेंस जब वाश ओफ करने की कोशिश करी। तो कुछ आइविटनेस इसमें देखा कि बलड जो है इस ऊजिंग आउट। धर के बाहर तक खून आ रहा है। तो विक्टिम की वाइफ और दली वालों ने पुलिस को तुरंत अलर्ट किया रहा। पुलिस टीम जब तक पहुंची घर पे तब तक फैमिली जोगा की और उसकी फैमिली इसमें इसकी मदर भी मैं फ्लैग करना चाहूंगा पुलिस टेशन सागरपुर की इसकी जो सिस्टर इनलाओ है वो भी हिस्ट्री शीटर है पुलिस टेशन सागरपुर की और नार्कॉटिक्स में एक्साइज में सनलित रहे हैं और इसका ड्रेडनेस इस बात से बाहर आता है कि पुलिस टेशन सागरपूर की टीम ने इसको NDPS में बंग किया था जिससे ये 12 जुलाई को ही बाहर आया था जेल से और 13 को इसने ये मर्डर किया अपने घर के अंदर ही और तब से हम इसकी चेज में थे अमारी टीम्स ने रा इसकरी अलगलग जगा पे जहां पे इस मर्डर से मुतालफिक दो लोगों को हमने अरेस्ट किया उसके सब्सेक्वेंटली कॉंटिनुएसली इंटेलिजेंस बेसिस पे एस वेल आज जो टेक्निकल सर्वेलेंस हमने मांट कर रखी दी टीम्स वेंट एस पार अस तमिल नाद इस पे सर्वेलेंस रखे वे थे कि उनकी सीडिया को बार बार अनलाइस कर रहे थे उनके सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म्स को वट्साप ग्रूप्स को हम कॉंटिनुएसली मॉनिटर कर रहे थे तो हमने अब्जर्व किया कि दो नए नंबर जो हैं वो इसके एक नेप्यू तरश्यर्व कि उसमें रीसेंटली थे तॉह थे उन दो नंबर को जब हमने फृदर से लिया तो यह दो नंबर रीसेंटली एक्टिवेटेड नंबर से उडिसा से उन नंबर को रडार में लेते वह टीम्स जो है जो फोटो जो दी गई थी लखिली जो गल्पी कर गया उसने अपनी फोटो दी तो वी कुछ नेल डाउन की हाई यह नहीं है कन्फरमेशन हो गया तो टीन्स वर कैंप देर तीन्स ने महीं कैंप किया एक इंफरमेशन और मिली जिससे बड़ी मदद मिली कि उस वेंडर ने हमें बताया कि यह SUV गाड़ी में आया था SUV 500 जो नहीं हां मॉडल है तो उस गाड़ी को हमने टेल करना शुरू किया मदद मिली CCTV फोटेज से भी जिसमें गाड़ी का नंबर मिला हमें तो we put zero down that vehicle to a repair shop हमने वहाँ पे फिर अपना trap लगाया और फाइनली जोगेंदर जोगा उस गाड़ी को करने जबाया तो हमने उसको ओवर पावर किया और अरेस्ट किया जिसमें हमारे को उडिशा पुलीस की पूरी मदद मिली और उसी की फर्दर उस पे इसकी वाइप को भ आपिस आ चुकी है और जोगिंदर जोगा भी पूलीस का स्टेडी में है हमारी और एक्स्प्लोरिंग की आगे और क्या स्टिंजन एक्शन इसके आगे लिया जाता है मतलब जुलाई से लेकर अब तक आपका उप्रेशन चल रहा था इसको बहुत है और वहीं जो लीड मिली थी उडिशा आप लोग टाइम लीड मतलब 10-15 दिन की बीच में पहुंचिया तभी पहुंच गया तो इसकी समय यह मैंने जैसे पताया था मैं स्पेसिफिकली चीज को मैंशन किया कि पूरी फैमली क्रिमिनल एंटिशिएंट्स की रही है मदर भी हिस्ट्री शीटर है इस्टर इन लॉब हिस्ट्री शीटर है इसने अपने सगे भाई का मर्डर किया हुआ और जब मर्डर हुआ तो इसकी वाईप धर में प्रेजेंट थी तो उसके रोल को रूल आउट करना इंपॉसिबल है दो उसके उपर पहले से कोई क्रिमिनल इंवर्मेंट नहीं है बट इस मर्डर केस में शीज डेपनेटली तो क्यो मारण आशन है भाई को यह चीज हम फाइंड आउट कर रहे हैं कि इसको लोकल सपोर्ट कैसे मिली इन एरियाद में क्योंकि राजिस्थान में लोकल सपोर्ट जो है वो एक कॉंटियूम में समझ में आती है कि दिली शेतर से राजिस्थान में चले गया बड़ तमिल अडू में और उडिसा में लोकल सपोर्ट को गैधर कर पाना वो इन्वेस्टिकेशन का पार्ट है वे भी लेग जामेंगा है तो मकोका के तहरी हो ही है इसके ओपर कई सारी केसिस है अभी दग पूलिस ने इसके ओपर मोका का इला है ऐसा लगता है कि ये एक फिट केस दाएगा